नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कैसे जो है वो आप लोग हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी हमीरपुर की जो यूजी और पीजी की एडमिशन्स यहाँ पे ओपन हुई हैं उनके लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हो। तो इसके लिए अप्लाई करने के लिए जो है वो आप लोगों को HPCET का एंट्रेंस एग्ज़ाम जो है वो यहाँ पे देना पड़ेगा, यानी कि आपको Himachal Pradesh common entrance test 2023 जो है वो इसके लिए जो है वो देना पड़ेगा। अब जो आपका Himachal Pradesh common entrance test यानी कि HPCET जो है उसके लिए आपका कौन सा सिलेबस रहेगा, पेपर पैटर्न कैसा रहेगा, जो एग्ज़ाम डेट है वो कब होगी, तो इन सभी डिटेल्स के बारे में जो है वो बात करेंगे। इसी के साथ हम लोग ये भी देखेंगे कि जो आपका HPCET का एग्ज़ाम हो रहा है इसमें यूजी के कौन कौन से कोर्सेज आएंगे और पीजी के कौन कौन से कोर्सेज जो है वो आएंगे। और साथ में हम लोग ये भी देखेंगे कि कैसे जो है वो आप लोग इस एग्ज़ाम के लिए ऑनलाइन अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो अब अगर हम लोग यहाँ पे डेट्स की बात करें तो इसके लिए जो आपका HPCET का एग्ज़ाम होगा उसमें आपका बीटेक, इसी के साथ B pharmacy, MCA, MBA और MBA tourism and hotel management के जो कोर्सेज हैं उसके लिए एग्ज़ाम जो है वो लिया जाएगा। तो इसके लिए जो अप्लाई करने की डेट है वो 21 मार्च 2023 से स्टार्ट हो गई है और लास्ट डेट जो है वो 23 अप्रैल 2023 जो है वो रहेगी। इसी के साथ अगर हम लोग यहाँ पे बीटेक, बी फार्मेसी और MCA courses का जो आपका एग्ज़ाम है, जो आपका HPCET का एंट्रेंस एग्ज़ाम है उसकी बात करें तो ये टेस्ट जो होगा वो 14/5 यानी कि 14 मई 2023 को लिया जाएगा। इसी के साथ इसकी जो टाइमिंग रहेगी वो 9:45 से लेके 12 बजे तक रहेगी। इसी के साथ MBA और MBA इसमें टूरिज्म एंड होटल मैनेजमेंट के लिए जो आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा उसकी डेट जो है वो यहाँ पे 14 मई 2023 रहेगी और इसी की जो टाइमिंग है वो 2 बजे से लेकर शाम 4 बजे जो है वो रहेगी। बाकी जो इसका रिजल्ट डिक्लेयर होगा यहाँ पे HPCET 2023 का, ये रिजल्ट जो है वो 25 मई 2023 को जो है वो यहाँ पे निकाला जाएगा। इसी के साथ काउंसलिंग डिटेल्स की बात करें तो काउंसलिंग जो है वो मई में आयोजित करवाई जाएगी और उसके साथ यहाँ पे जून में भी जो है वो काउंसलिंग चलेगी और अगस्त फर्स्ट वीक से यहाँ पे जो है वो यूजी और पीजी की क्लासेज जो है वो स्टार्ट हो जाएंगी। इसी के साथ यूजी कोर्सेज़ की अगर बात करें तो इसमें आपको मैंने पहले भी बोला कि इसमें आपका बीटेक और बी फार्मेसी रहेगी और इसमें जो पेपर पैटर्न की लैंग्वेज आएगी वो इंग्लिश में होगी। और जो आपका बीटेक और बी फार्मेसी के लिए जो पेपर पैटर्न है या जो सिलेबस है वो ऐसे रहेगा। तो फिजिक्स के यहाँ पे क्वेश्चंस आएंगे सेक्शन ए और बी में, इसी के साथ केमिस्ट्री के क्वेश्चंस रहेंगे और साथ में आपको मैथमेटिक्स और बायोलॉजी के क्वेश्चन जो है वो रहेंगे। तो बीटेक के लिए यहाँ पे मैथमेटिक्स और बायोलॉजी के जो है वो बी फार्मेसी के लिए यहाँ पे क्वेश्चंस रहेंगे। तो ये सारा पेपर पैटर्न होगा। इसमें आपके जो ओवरऑल क्वेश्चंस है वो यहाँ पे 150 क्वेश्चन आएंगे और जो टोटल मार्क्स है यहाँ पे 600 जो है वो रहेंगे। इसी के साथ जितने भी आपके क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पे एमसीक्यू टाइप्स जो क्वेश्चंस जो हैं वो होंगे। और साथ में ही अगर हम लोग यहाँ पे जो पीजी कोर्सेज हैं उसमें ये जो एंट्रेंस एग्जाम रहेगा उसमें आपके courses MCA, master in business administration और MBA in tourism and hotel management जो है वो रहेगी। तो इसमें जो आपका क्वेश्चंस आएंगे उसमें verbal ability, quantitative ability, data interpretation, business awareness, MBA and MBA tourism hotel management and computer awareness for MCA। तो ये सारे क्वेश्चन जो है वो रहेंगे। इसमें हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे और ये टोटल क्वेश्चन जो है वो फोर हंड्रेड मार्क्स के यहाँ पे होंगे और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही होंगे और टाइमिंग जो है वो टू आवर्स यहाँ पे रहेगी। इसी के साथ क्वालिफिकेशंस की बात करें कि क्या क्या क्वालिफिकेशंस रहेगी, तो बीटेक के लिए जो है वो प्लस टू यहाँ पे क्वालिफिकेशंस रहेगी, जिसमें आपका physics, math, chemistry, computer science, information technology, biology ये सारे सब्जेक्टों में होनी चाहिए। इसी के साथ बी फार्मेसी में आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री और इसके साथ मैथमेटिक्स, बायोलॉजी, तो मतलब आपकी जो मेडिकल या नॉन मेडिकल से जो है वो आपकी यहाँ पे ग्रेजुएशन सॉरी प्लस टू जो है वो होनी चाहिए। इसी के साथ एमबीए और टूरिज्म एंड होटल मैनेजमेंट की बात करें तो इसके लिए जो है वो आपके पास जो भी यहाँ पे कैंडिडेट हैं जनरल कैटेगरी के पास के, उनके पास जो है वो बैचलर डिग्री होनी चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, और जो दूसरे यहाँ पे अदर कैटेगरी के स्टूडेंट उनके पास फोर्टी फाइव परसेंट के साथ डिग्री होनी चाहिए। अब जो भी अभी स्टूडेंट जो जिनका लास्ट ईयर चला है या जिन्होंने अभी प्लस टू के एग्जाम दिए हैं वो भी इसके लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ एमसीए की बात करें तो एमसीए में आपका BCA, BSc computer science, BSc IT, BE CSC, BTech CSC, BE IT, BTech IT जो है वो होनी चाहिए। अभी यहाँ पे अगर हम लोग अब बात करें कि कैसे जो है वो आप H P C T twenty twenty three के लिए अप्लाई कर सकते हो, तो उसके लिए जो है वो सबसे पहले आप लोगों ने अपने ब्राउजर में HPTU की वेबसाइट को ओपन कर लेना है। तो जैसे आप यहाँ पे HPTU की वेबसाइट को सर्च करोगे उसके बाद आपके पास जो भी सर्च में सबसे पहले लिंक आएगा आपने उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे आपके पास यहाँ पे हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी हमीरपुर की वेबसाइट जो है वो ओपन हो जाएगी। तो आप लोगों ने जो है वो नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। तो जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे आपके यहाँ पे नोटिफिकेशन दिख जाएंगे, तो आपने व्यू मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप व्यू मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप लोगों के पास एक ऐसा इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो आप लोगों को यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा application form for HPCET twenty twenty three। तो आपने application form for HPCET twenty twenty three वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपके पास जो है वो एक ऐसा इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे जो ऑनलाइन अप्लाई करना है उसके स्टेप्स आएंगे। सबसे पहले आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन करना है, फिर आपका यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म फिल होगा, उसके बाद आप लोगों ने अपना मोबाइल नंबर और ईमेल वेरीफाई करनी है, उसके बाद फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं और उसके बाद आप लोगों ने पेमेंट कर देनी है। तो उसके नीचे आप लोगों ने स्क्रॉल डाउन करना है और आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा click here to apply for HPCET twenty twenty three। तो आपने इस पर क्लिक जो है वो कर देना है। जैसे आप इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपके पास एक ऐसा इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो आप लोगों ने नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको एक बॉक्स दिखेगा, आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो उसके नेक्स्ट आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा प्रोसीड टू अप्लाई ऑनलाइन। तो आपने प्रोसीड टू अप्लाई ऑनलाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपके पास एक ऐसा इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले जो है वो आप लोगों ने अपना यहाँ पे नेम फिल कर लेना है और जो आपका नेम है वो आपकी टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग जो है वो होना चाहिए। फिर आप लोगों ने यहाँ पे एक अपना यूजर नेम रख लेना है। यूजर नेम आप अपने नेम के अकॉर्डिंग कुछ भी जो है वो रख सकते हो। जैसे मैंने आपको यहाँ पे एक एग्जांपल के लिए रख रहा हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे अपना रखा तो वैसे ही आप लोगों ने जो है वो अपना यूजर नेम अपने नेम के अकॉर्डिंग जो भी आप चाहो वो रख सकते हो। बीच में आप जो है वो स्पेशल करैक्टर भी इंक्लूड जो है वो कर सकते हो। उसके नेक्स्ट ऑप्शन पे आप लोगों ने जो है वो अपना यहाँ पे एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है और पासवर्ड में जो है वो आप लोगों ने भी बीच में स्पेशल करैक्टर जो है वो यूज करने हैं। जैसे आप लोग यहाँ पे A B C at the rate of one two three four जैसे आपने यूजर नेम रखा वैसे ही आप लोगों ने यहाँ पे अपना एक पासवर्ड जो है वो रख लेना है। जैसे आप यहाँ पे पासवर्ड सेलेक्ट करोगे उसके बाद आप लोगों ने अपना पासवर्ड यहाँ पे जो है वो कन्फर्म कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर अपना पासवर्ड कन्फर्म करोगे उसके बाद जो है वो आप लोगों ने यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ जो है वो सिलेक्ट कर लेनी है। जैसे आप अपनी यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करोगे उसके बाद आप लोगों ने अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे फिल करनी है और ईमेल आईडी के बाद आप लोगों ने अपना नंबर मोबाइल नंबर जो है वो यहाँ पे फिल कर लेना है। जैसे आप अपनी ईमेल और मोबाइल नंबर फिल करोगे उसके बाद आपको एक यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा नीचे बॉक्स, आपने बॉक्स को क्लिक कर देना है। उसको जैसे आप सेलेक्ट करोगे उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पे क्रिएट अकाउंट वाले ऑप्शन पे जो है वो क्लिक कर देनी है। तो जैसे आप यहाँ पे क्रिएट ऑप्शन वाले ऑप्शन को क्लिक करोगे उसके बाद जो है वो आपके पास एक ऐसा इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो आप लोगों ने जो आपका एप्लीकेशन नंबर है वो यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। इसका स्क्रीनशॉट रख लेना है या तो आप लोगों ने इसको नोट डाउन कर लेना है। तो जैसे आप इसको नोट डाउन या स्क्रीनशॉट रख लोगे उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा क्लिक here, तो आपने क्लिक here वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक here वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे उसके बाद जो है वो आपके पास एक ऐसा इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो आप लोग स्टार्टिंग में फिर से पहुँच जाओगे। तो यहाँ पे जो भी आप लोगों ने यहाँ पे अपना यूज़र नेम रखा था और जो पासवर्ड रखा था और जो अभी आपको फॉर्म नंबर मिला हुआ वो तीनों आप लोगों ने यहाँ पे फिल जो है वो कर लेने हैं। तो जैसे आप ये सारी डिटेल यहाँ पे फिल कर लोगे उसके बाद जो है वो आप लोगों ने लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। तो जैसे आप लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे उसके बाद जो है वो आपके पास एक ऐसा इंटरफेस यहाँ पे ओपन जो है वो हो जाएगा। तो जैसे आपको यहाँ पे ये ऑप्शन ओपन होगा तो आप लोगों को यहाँ पे सबसे पहले तो आप लोगों ने send OTP to email करना है, जहाँ से आप लोगों ने अपनी ईमेल को वेरीफाई कर लेना है। तो जैसे आप यहाँ पे सेंड ओटीपी टू ईमेल करोगे उसके बाद आपकी ईमेल पे एक ओटीपी आएगा, आपने यहाँ पे उसको फिल कर लेना और वेरीफाई ईमेल कर देना। जैसे आप यहाँ पे वेरीफाई ईमेल करोगे उसके बाद जो है वो आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो भी है उसको फिल करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन, तो यहाँ पे आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है उसको फिल करने के लिए ऑप्शन आ जाएंगे। तो सबसे पहले आप लोगों ने अपना यहाँ पे नेम फिल कर लेना। आपका नेम जो है वो आपकी टेंथ की जो मार्कशीट है उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए। उसके नेक्स्ट आप लोगों ने यहाँ पे अपनी नेशनलिटी इंडियन जो है वो सिलेक्ट कर लेनी है। फिर आपका यहाँ पे फादर नेम आएगा, फादर नेम जो है वो आपकी टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग आएगा। उसके बाद आपका मदर नेम आएगा, ये भी आपकी टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग जो है वो आएगा। उसके बाद आपने यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप जेंडर सेलेक्ट करोगे उसके नेक्स्ट ऑप्शन पे आप लोगों ने अपना आधार कार्ड नंबर जो फिल कर लेना है। उसके बाद प्रोग्राम अप्लाइड फॉर, तो जिस भी प्रोग्राम के लिए आप लोगों ने अप्लाई करना है वो आप लोगों ने यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। अगर आपने बी टेक करना है तो बी टेक, बी फार्मेसी तो बी फार्मेसी सेलेक्ट कर लो, बी टेक दूसरा है तो आप वो सिलेक्ट कर लो, या आप दोनों जैसे बी टेक और बी फार्मेसी दोनों के लिए भी सिलेक्ट यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। एम सी ए तो आप M C A, M B A है तो एम बी ए सिलेक्ट कर लो, या तो आप एम बी ए और M B A tourism and hospitality management दोनों के लिए जो है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो ये सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपकी यहाँ पे क्वालिफिकेशन आ जाएगी, तो उसके लिए बैचलर ही रहेगी। उसके बाद जो कोटा है तो वो यहाँ पे आ जाएगा। ऑल इंडिया कोटा से आप अप्लाई करना चाहते हो एचपी, तो आप अगर हिमाचल के तो एचपी कोटा यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। फिर आपने अपनी कैटेगरी यहाँ से जो है वो सिलेक्ट कर लेनी, जो भी आपकी कैटेगरी हो आप सिलेक्ट कर लो। सब कैटेगरी अगर है तो सिलेक्ट कर लो, नहीं है तो आप यहाँ पे रहने दे सकते हो। उसके नेक्स्ट ऑप्शन से आप लोगों ने यहाँ पे जो आपका एग्ज़ाम सेंटर है वो यहाँ पे आप लोगों ने सिलेक्ट कर लेना है। तो जहाँ भी आप एग्ज़ाम देना चाहो आप अपना यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर जो है वो सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे बोनोफाइड हिमाचली अगर हो तो यस, अगर नहीं है तो नो कर सकते हो। उसके नेक्स्ट ऑप्शन पे आप लोगों ने यहाँ पे अपना जो परमानेंट एड्रेस है वो फिल कर लेना है। तो इसके बाद जैसे ही आप ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल कर लोगे उसके बाद आप लोगों ने सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक जो है वो कर देना है। जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे उसके नेक्स्ट ऑप्शन पे आपको यहाँ पे फोटोग्राफ और सिग्नेचर जो है वो आप लोगों ने डाउनलोड यहाँ पे अपलोड कर देने हैं। जैसे आप अपने सिग्नेचर और फोटोग्राफ यहाँ पे अपलोड कर दोगे उसके बाद आपको कन्फर्म, कन्फर्मेशन मांगेगा पेज की, कहीं कहीं पे कोई मिस्टेक हुई है तो आप यहाँ पे एडिट कर सकते हो। अगर आपकी सारी डिटेल सही है तो आपने यहाँ पे उसको कन्फर्म कर देना है और उसके नेक्स्ट ऑप्शन पे आप लोगों ने अपनी पेमेंट कर देनी है और पेमेंट के बाद जो है वो आपने अपने एप्लीकेशन फॉर्म का जो प्रिंट आउट है वो ले लेना है। तो इस तरीके से जो है वो आप लोग यहाँ पे H P C T twenty twenty three का जो एग्ज़ाम है वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हो। तो दोस्तों ये तुम्हारा अभी का बड़ा अपडेट। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें तथा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।